नमस्कार किसान भायों मैं आपको आज दिखाने जा रहा हूं संत्रे का एक बहुत ही बड़ा फाम है जो कि एक एकड़ पे इन्हों ने लगा रखा है इन्होंने एक एक पोदा कम से कम आटाट पिट के लगबग दूरी पे लगा रखा है और बीच में जो जगे बची विए इन्होंने इसमें 20 सोयाविन लगा रखी है तक यार एक की खेत में इनको संत्रे की हर्वेस्टिंग भी मिल जाए और सोयाविन के हर्वेस्टिंग भी मिल जाती है क्योंकि जो आटर्ट पिट की गे पर इन्होंने उसका बहुत एच्छा यूज़ किया है यह आप देखोग कि मतलब यह एक तरह से mixing हो गया सब आप देखो गया multiple फाम हो जाता है यह देखवा आप यह जो पूरा पुदा है पूरा पुदा चाया हुआ है यह देखवा आप बहुत अच्छी quality का यह आप यह संत्रे हैं बहुत अच्छी इनकी quality जो बहुत अच्छी है हमने इसे honor से बात करी तो इनने बता है कि यार 25 से 30 दिन के बाद हम इनकी harvesting करना शुरू कर देंगे और बाजार में sale के लिए भेज़ देंगे क्योंकि 20 से 25 दिन के बाद जो संत्रे आएंगे उनकी जो कम से कम पर केजी की 50 रुपे के इसाब से तो rate रहता ही रहता है तो बहुत अच्छी है इ इस पे भी संत्रे लगे हुएं तो अगर आप भी यह farm लगाना चाता है तो नर्सरी में जाईए और उनसे पूरी बात कीजिए पूरा project लीजिए उसके बाद ही संत्रे की खेती शुरू कीजिए अन्यता ना करें क्योंकि अगर आपको पूरी जानकारी नहीं होगी तो आप यह एक और पोदा है इस पे भी आप मतलब बहुत ही अच्छे संत्रा के वए मैं तोड़के बताता हूँ आपको quality देखो आप इसकी जो quality है बेस्ट quality है यह जो 20-25 दिन के बाद मतलब बड़े हो जाएंगे तो harvesting तो आराम से होई जाती है अगर आप हमारे चैनल पर अराज है हमसे उस पे followers बंड ही रहे हैं तो जाके आप follow कर दीए